झारखंड विधानसभा स्थापना दिवस को आज तेईस साल पूरे हो गए। जाहिर है, झारखंड विधानसभा में हर साल एक उत्कृष्ट विधायक का चयन करके उन्हें विधानसभा स्थापना दिवस पर सम्मानित किए जाने की परंपरा रही है। इसी के मद्देनजर आज तेईसवें स्थापना दिवस समारोह में सर्वश्रेष्ठ विधायक रामचंद्र सिंह को बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक के सम्मान से सम्मानित किया गया। इसके साथ ही चयनित पदाधिकारियों और कर्मियों को भी सम्मानित किया गया। इस दौरान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सभी को प्रशस्ति पत्र, शॉल तथा मोमेंटो देकर सम्मानित किया। उत्कृष्ट विधायक को इक्यावन हजार रुपये और प्रत्येक चयनित पदाधिकारी एवं कर्मी को इक्कीस हजार रुपये की सम्मान राशि दी गई। इस दिन को और खास बनाने के लिए कल यानी 23 नवंबर को बॉलीवुड सिंगर जावेद अली, गजल सिंगर कुमार सत्यम और हास्य कलाकार रविंद्र जॉनी महफिल जमाएंगे। आज इस खास मौके पर हम आपको बताएंगे झारखंड विधानसभा से संबंधित कुछ खास बातें। झारखंड विधानसभा की अगर बात करें तो 15 नवंबर साल 2000 में झारखंड को अलग राज्य की पहचान मिलने के बाद 22 नवंबर साल 2000 को विधानसभा की स्थापना हुई थी। झारखंड विधानसभा में कुल बिरासी सीटें हैं, जिनमें से इक्यासी सीटों पर विधायक जनता के बीच से चुनकर आते हैं और एक एंग्लो इंडियन सदस्य मनोनीत किया जाता है। विधानसभा के सर्वप्रथम अध्यक्ष इंदर सिंह नामधारी बनाए गए थे। वह एकमात्र ऐसे विधानसभा अध्यक्ष हैं जिनको तीन कार्यकाल मिला। इंदर सिंह नामधारी 22 नवंबर 2000 से लेकर 29 मार्च 2004, फिर 4 अप्रैल 2004 से लेकर 11 अगस्त 2004 और फिर 15 मार्च 2005 से लेकर 14 सितंबर 2006 तक विधानसभा अध्यक्ष रहे। इसके बाद बाबुन सुम्ब्रे, मृगेंद्र प्रताप सिंह, सबा अहमद, वर्तमान में पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम, Ranchi विधायक सीपी सिंह, शशांक शेखर भोक्ता, दिनेश उरांव को विधानसभा अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी मिली। फिलहाल नाला विधायक रविंद्रनाथ महतो विधानसभा के अध्यक्ष हैं। मगर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि झारखंड अलग राज्य स्थापित होने के बावजूद करीब दो दशकों तक विधानसभा की कार्यवाही एक किराए की बिल्डिंग में संचालित हो रही थी। आखिरकार साल 2019 में झारखंड को खुद के विधानसभा भवन की सौगात मिली। नए भवन की बात करें तो इस तीन मंजिले इमारत का निर्माण चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से हुआ है और इसमें एक सौ बिरासठ विधायकों की बैठने की क्षमता है। इस तीन मंजिला विधानसभा भवन को जगन्नाथ मंदिर के पास एचईसी टाउनशिप में उनचालीस एकड़ भूमि पर बनाया गया है। नए भवन की खासियत असेंबली हॉल के ठीक ऊपर इसका गुंबद है, जो आकर्षण का मुख्य केंद्र है। यह देश का पहला सैंतीस मीटर ऊंचा गुंबद है। गुंबद को अंदर से पारंपरिक झारखंडी कलाओं से सजाया गया है। मुख्य गुंबद पर आदिवासी समुदाय की मूल अवधारणा जल जंगल जमीन को स्थानीय सोहराय चित्रकारी से प्रदर्शित किया गया है।
इन कलाओं को उच्च गुणवत्ता वाली रोशनी से रोशन किया जाता है। भवन के केंद्रीय विंग में 150 व्यक्तियों की बैठने की क्षमता वाला एक vidhansabha हॉल, मुख्यमंत्री, vidhansabha अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के कक्ष, 400 व्यक्तियों की बैठने की क्षमता वाला एक सम्मेलन कक्ष, विधायक lobby, press gallery, media lobby, पुस्तकालय, कैंटीन शामिल है। इससे पहले तक एचईसी के लेनिन हॉल में किराए के भवन में vidhansabha का कामकाज संचालित हो रहा था। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Loktantra19 को सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। फिलहाल लेते हैं अलविदा। जोहार।